हेलो दोस्तों, कैसे हो? मैं हूं अश्विन और स्वागत है आप सबका Hindi chess videos में। दोस्तों, Magnus Carlsen invitational chess tournament जो कि चेस 24 पे चल रहा है, जहां पे जो है सेमीफाइनल में नाकामुरा, फेबियानो करुआना, Ding Liren और Magnus Carlsen पहुंचे थे। और कल जो है नाकामुरा ने सेमीफाइनल में फेबी को जो है बीट किया। सो नाकामुरा जो है फाइनल में पहुंच चुके हैं, फेबी जो है वो आउट हो चुके हैं टूर्नामेंट से। और आज जो है दोस्तों Ding Liren और Magnus Carlsen के बीच में दूसरा सेमीफाइनल है। वहाँ पे पहला मुकाबला जो है draw रहा। दूसरे मुकाबले में क्या हुआ दोस्तों आ, कि पोजीशन जो है वो ऑलमोस्ट इक्वल जा रही थी और इवन Magnus Carlsen जो है वो पॉन प्लस थे, बट उधर जो है Ding Liren के पास जो है एक्टिविटी थी। बट दोस्तों वहाँ पे Magnus Carlsen ने जो है काफ़ी बड़ा Blunder किया, राइट, जिसकी वजह से बाद में जो है चेकमेट इन थ्री लग गई। सो, अब Magnus Carlsen जो है दोस्तों काफ़ी बड़ी मुसीबत में है। आ, देखते हैं आगे वो किस तरह से खेलते हैं, बट फिलहाल के लिए हम जो है गेम देखते हैं जहाँ पे Magnus Carlsen ने जो है इतनी बड़ी Blunder की। सो, आइए शुरू करते हैं। Ding Liren के वाइट पीसेस थे और उन्होंने गेम की शुरुआत जो है दोस्तों वो ई फोर से की। मैग्नस ने रिप्लाई दिया E five, knight to F three, knight to C six, now bishop C four, bishop C five, castle short, now knight to F six, pawn to D three, now D six and C three. So दोस्तों ये जो है रिसेंट ट्रेंड है जहाँ पे वाइट जो है एक्चुअली रुई लोपेस जैसा ही कुछ स्ट्रक्चर जो है अचीव करता है, बट वो जो है यहाँ पे इटालियन गेम खेलता है, राइट। और रुई लोपेस और इस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर में डिफरेंस यही होता है कि जब भी जो है ब्लैक का डी फाइव आता है, ब्लैक को जो है एक टेम्पो मिलता है। इस पोजीशन में जो है एच सिक्स खेला गया और एच सिक्स का रीजन शायद ये हो सकता है दोस्तों कि हम अगर जो है कैसल एंड रुक ई एट खेलना चाहते हैं तो उस टाइम पे जो है नाइट टू जी फाइव जैसी चीज़ों को जो है वो अवॉइड किया जाए, या फिर कहीं केस में जो आप बिशप टू जी फाइव भी अवॉइड करना चाहते हो। Now rook to E one, castling short, H three, rook E eight, now knight B to D two, A six, A four, so just B five को जो है स्टॉप किया, and now bishop to E six, so bishop captures E six, rook captures on E six, and now B four, bishop पे अटैक है, so bishop to A seven, queen to C two, and now queen to D seven. और यहाँ पे देखिए कि uh, जो है Ding Liren का ये बिशप जो है दोस्तों अभी भी बंद है, बट इन साइड का जो बिशप होता है दोस्तों वो नॉर्मली जो है वो एक्चुअली लेट गेम में आता है। और यहाँ पे वाइट के लिए प्लान जो है काफ़ी क्लियर है, जस्ट लाइक रुई लोपेस वो जो है नाइट एफ फाइव खेलना, सॉरी नाइट एफ वन खेलना चाहते हैं, जहाँ से आगे चल के नाइट जी थ्री या तो जो है नाइट ई थ्री एंड वहाँ से जो है एफ फाइव या तो जो है आप डी फाइव पे जा सकते हो। और उससे पहले दोस्तों आप चाहो तो बिशप ई थ्री खेल के वहाँ पे जो है बिशप को भी ट्रेड कर सकते हो। यहाँ पे Ding Liren ने जो है नाइट एफ वन खेला and now D five, Magnus Carlsen ने जो है दोस्तों सेंटर में ब्रेक लिया and after bishop E three, bishop capture E three, knight capture E three, And now knight to E seven जो है वो एक्चुअली गेम में खेला गया। सो दोस्तों इस पोजीशन में अगर से आप जो है यहाँ पे कैप्चर करते हो on D five, right, game totally equal है और ब्लैक जो है सिंपली वहाँ पे कैप्चर कर सकता है और यहाँ पे देखा जाए तो ब्लैक जो है उसके पास सेंटर रहेगा, बट दूसरी ओर दोस्तों जो है वाइट कभी भी उस सेंटर को जो है चैलेंज कर सकता है। सो यहाँ पे जो है टोटली इवन गेम है, but knight to E E seven के बाद एक्चुअली जो है वो एफ आई Ding Liren ने खेला and now knight to G six. So ये नाइट जो है दोस्तों वो एफ फोर पे जाना चाहती है और यहाँ पे जी थ्री खेल के जो है उसको स्टॉप किया and now rook to just D eight, king G two and now queen to C six and now knight to F five. So यहाँ पे जो है Ding Liren की ये नाइट जो है दोस्तों काफ़ी स्ट्रॉन्ग पीस बन चुकी है, क्योंकि वहाँ पे क्या होगा कि जी सिक्स करके अभी उसको हटाना इम्पॉसिबल सा हो जाएगा, अदरवाइज एच सिक्स पॉइंट जो है वो ड्रॉप हो रहा होगा। इस पोजीशन में जो है वो knight to E seven Magnus Carlsen ने खेला, वो सिंपली इस नाइट को जो है दोस्तों हटाना चाहते हैं। So now knight captures E seven, rook captures E seven, C four and now D captures on E four, D captures on E four and now queen to E eight. So दोस्तों यहाँ पे Magnus Carlsen जो है वो एक्चुअली सी फाइव प्रिपेयर कर रहे हैं। सी फाइव प्रिपेयर करने से क्या होगा कि आपका जो है पॉन पुश नहीं होगा, otherwise pawn captures and then pawn captures and queen captures आ जाएगा। और अगर आप कैप्चर करते हो दोस्तों तो आगे चल के जो है रुक सी सेवन और उस पॉन को जो है आराम से विन करेगा जो है ब्लैक, एंड उसके बाद जो है C four and A five पे वीकनेस क्रिएट होगी। सो यहाँ पे ये जो है वो Magnus Carlsen का प्लान है। इस पोजीशन में जो है रुक ए टू डी वन खेला गया, now C five, B captures on C five and now just rook to C eight. So rook trade जो है दोस्तों Magnus Carlsen ने अवॉइड किए, वो जो है बोर्ड पे शायद रुक रखना चाहते हैं और अब ये सी फाइव पॉन को दोस्तों सेव एक्चुअल में नहीं किया जा सकता। सो यहाँ पे जो है नाइट टू एच फोर खेला गया और दोस्तों यहाँ पे वाइट के पीसेस की एक्टिविटी स्पेशली नाइट ऑन जो है वो एक्चुअली एफ फाइव का कोई जवाब ही नहीं है। और इस पोजीशन में से जो है आप उसको पहले से ही जी सिक्स करके स्टॉप करने की ट्राई करते हो, but then rook to D six आ जाएगा, नाइट पे अटैक है, इनसे आप जो है यहाँ पे किंग जी सेवन खेलते हो। Then दोस्तों Ding Liren खेल सकते हैं क्वीन टू डी टू और इस पोजीशन में जो है रुक से जो है पॉन को कैप्चर नहीं किया जा सकता, वो इनडायरेक्टली सेव्ड है। रीज़न ये है कि रुक कैप्चर्स नाइट आ जाएगा, मैं आपको दिखाता हूँ उसे, rook captures on C five, then rook captures knight on F six, king captures and queen to D six check के बाद ये रुक जो है वो चला जाएगा, राइट। बट ऐसा नहीं है दोस्तों कि क्वीन डी टू के बाद यहाँ पे Magnus Carlsen जो है वो लॉस्ट हो रहे हैं, वो सिंपली जो है वहाँ पे पहले रुक ई सिक्स खेल सकते हैं और ये पॉन जो है दोस्तों वो अभी भी वीक है, राइट। बट एनीवेज गेम जो है दोस्तों यहाँ पे फिर भी तीनों रिजल्ट के लिए ओपन है, बट गेम में चलते हैं जहाँ पे नाइट एच फोर के बाद Magnus Carlsen ने जो है वो तुरंत ही रुक कैप्चर्स ऑन सी फाइव खेला and now knight to F five. और दोस्तों ये नाइट जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है क्योंकि रुक जो है वो डी सेवन खेला गया, बट अब देखिए इस नाइट को जो है किक करना मुश्किल है, अदरवाइज एच सिक्स पॉइंट जो है वो जा रहा है, राइट। और दूसरी ओर ये वाइट की क्वीन जो है दोस्तों कभी भी डार्क स्क्वायर पे आ सकती है, राइट। और उधर जो है बाद में क्या होगा, एच सिक्स पे काफ़ी प्रेशर बन सकता है। यहाँ पे रुक कैप्चर्स ऑन डी सेवन जो है और Ding Liren ने खेला क्योंकि उनको दोस्तों डी फाइव जो है वो मिल रही है। And now queen captures on D seven, now rook to D one and now queen to C seven. So अब देखिए ए फाइव पे अटैक है, सी फोर पे अटैक है, सब कुछ सेव नहीं हो सकता, but now rook to D six.
सो पर्टिकुलरली जो है इस नाइट की वजह से वाइट के सारे के सारे पीसेस जो है दोस्तों काफ़ी एक्टिव है, राइट। और यहाँ पे जो है queen to D two, rook captures F six and then queen captures on H six जो है काफ़ी पावरफुल थ्रेट है। इस पोजीशन में जो है actually rook captures on C four game में खेला गया। और अब अगर यहाँ पे आप डायरेक्टली जो है क्वीन टू डी टू के लिए जाते हो देन क्या होगा कि नाइट कैप्चर्स ऑन ई फोर आ रहा है। सो इसीलिए यहाँ पे पहले जो है रुक कैप्चर सी फोर के बाद क्वीन टू डी थ्री खेला गया। और दोस्तों ये पोजीशन जो है अब तीनों रिजल्ट के लिए ओपन है। यहाँ पे ब्लैक को जो है वो पहले रुक टू सी थ्री खेलना चाहिए, जहाँ पे से क्वीन ई टू और उसके बाद जो है वो नाइट ई एट के लिए जा सकते हैं एंड देन जो है वाइट वो जा सकता है रुक टू जस्ट बी सिक्स के लिए, राइट। एंड तब वो जो है आप king H king to H seven खेलोगे एंड देन जी सिक्स करके इस नाइट को जो है यहाँ से हटाने की ट्राई करते हो। बट एक्चुअल में गेम में क्या हुआ दोस्तों कि क्वीन टू डी थ्री के बाद जो है Magnus Carlsen ने यहाँ पे किंग टू एच सेवन खेला और दोस्तों ये जो है वो मिस्टेक ऑफ द गेम है। यहाँ पे गेम जो है अब जस्ट फिनिश है, राइट। सो वीडियो को पॉज कीजिए और सोचिए कि यहाँ पे Ding Liren ने क्या खेला होगा। रेडी दोस्तों, Ding Liren ने यहाँ पे जो है अपना रुक दे दिया, उन्होंने रुक से जो है नाइट को कैप्चर कर दिया एंड इस पोजीशन में जो है इस रुक को कैप्चर नहीं किया जा सकता। अगर आप कैप्चर नहीं करते हो दोस्तों देन जो है यहाँ पे वाइट सिंपली विनिंग है। और इवन जो है आप यहाँ पे रुक सी थ्री जैसी कोई इंटरमीडिएट मूव भी नहीं कर सकते। अदरवाइज क्या होगा कि simply rook capture on F seven आ जाएगा। आप मेरी क्वीन कैप्चर करते हो, मैं आपकी क्वीन कैप्चर करूँगा और यहाँ पे जो है मेरे पास नाइट एक्स्ट्रा है, राइट। और ये पोजीशन जो है वाइट के लिए कंप्लीटली विनिंग है। सो रुक कैप्चर एफ सिक्स के बाद जो है जी कैप्चर्स ऑन एफ सिक्स खेला गया, बट नाउ तीन मूव में ही जो है वो चेकमेट हो रही है। यहाँ पे Ding Liren ने जैसे ही क्वीन टू ई थ्री खेला दोस्तों, Magnus Carlsen ने जो है वो रेजिग्नेशन दे दिया, क्योंकि queen captures H six and then queen G seven पे मेट आप स्टॉप ही नहीं कर पा रहे हो, राइट। आप यहाँ से निकल ही नहीं सकते। से किंग आप जो है वो जी एट पे जाते हो, फिर भी queen capture H six and next move जो है जी सेवन, उसको स्टॉप करना नामुमकिन है। सो दोस्तों कैसी लगी आपको ये गेम और आज का वीडियो? आई होप मेरा वीडियो जो है आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कमेंट देना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।